नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंखिता पाल बोडिंग के शुरुवात करते हैं सीम पुशकर सिंग धामी ने बुद्वार को सच्छिवाले में उर्जा विभात की समिक्षव बैठक की है और साथ ही अधिकारियों को निर्देश विदिये हैं और राज में उर्जा एवं वेकल्पिक उर्जा के छेत्र में तेजी से कार किया जाए राजमे निवेश में तेजी से व्रद्धी होगी और इसको विध्यान में रखने की बात कही और रखते हुए गतिमान परियोजनाओं पर तेजी से कार किये जाएंगे उन्होंने कहा कि कार्यों को तेजी से धरातल पर उतारने के लिए प्रयासों की जरुवत है और ये प्रयास किये जाएंगे कि परियोजनाओं को पूरा करने की जो भी समय अब्धी है उस समय अब्धी के अंदर पूरी हो जाए यदि कहीं पर किसी भी प्रकार की समस्याएं आ कब देहरतून से आपको बतादी कि सीम पुषकर सिंग धामी ने सचिवाले से वर्चुल माध्यम से विक्सित भारत संकल प्यात्रा के तहत अल्मोडा जनपत के लभार्तियों से समवात किया है इन्हें विक्सित भारत संकल प्यात्रा के दोरान केन सरकार की कई योजनाओं का लाब मिला है और इस अफसर पर सीम ने 12 लभारतियों से भी समवात किया और सीम पुषकर सिंग धामी ने कहा कि प्रधान मंति नरेंद मोडी के 9 साल के कारिकाल में समाज के हर वर्ख के लोगों को ध्यान में रख कर योजनाओं बनाई गई और उनका लाब समाज के अंतिम पुष्टी पर खड़े लोगों तक पहुचाया जा रहा है उन्हें ये भी कहा कि विक्सित भारत संकल प्यात्रा का मुख्य उद्देश यही है कि प्रतेग पात्र व्यक्ति को योजनाओं का पूरा लाब मिले राज की सभी ग्राम पंचायतों तक विक्सित भारत संकल प्यात्रा का आयोजन किया जा रहा है बीतदेन बिजेफी के पूरोला से विधायक दुरगेश्वर लाल बन मंत्री सुबोध उन्याल के खिलाब उनकी आवास के बाहर धरने पर बैठे थे जसमें उन्होंने मंत्री पर अभद्र विभार और गाली गरोच करने का आरूप भी लगाया था इसके बाद कॉंग्रिस बिजेफी पर तंजभी कस रही थी कॉंग्रिस के पडेश संगठन उपाकद्यक्ष मत्रादर जोशी का कहना है कि कॉंग्रिस पहले से ही कह रही थी कि बिजेफी में बहुत कुछ अच्छा नहीं चल रहा विधायकों और मंत्रियों के जगडे हैं मुखी मंत्री और मंत्री के जगडे हैं और मंत्रियों और अधिकारियों के जगडे हैं और साथ ही उन्हें नहीं यह भी कहा कि बिजेफी अपने आपको अनुशाशित पार्टी बताती है लेकिन उनके अनुशाशन की पोल खुल मंत्रियों और मुंहर्मति जगड़ा है यह इदा कदा सारजनित होते लेते हैं और सारजनित आज भी हुए और निश्चित रूप से उससे सरकार के पूस्ता को आगात लगा है और भाजबा जो अपने को बड़ी अनुसाथ इस पाल्टी कहती है उस पाल्टी का अनुसाथन पातार होते गए सब में देखा है विदायक में जिस टर्टी की बातें कि पड़नी मंतरी मौधे के लिए हैं और मंतरी मौधे निस तरह की की चिपणी विदायक मौधे के लिखी है आप समझ सकते हैं कि सब कुछूल मिलाके राजकाम में अच्छा नहीं चल ला आंदाखाने आपस के लड़ाइया है खबり देहरादुन से जहांपर विजेपी विधायक ने वन मंत्री के आवाज के बाहर धर्णा फिरी पूलाग करके की की मांग भी की है भारती जंता पार्टी की विधायक दुर्गेश्वर लाल अपने निर्वाचन छेत्र में एक संभागी वन अधिकारी को हटाने की मांग की है विधायक ने संभागी वन अधिकारी पर निश्क्री है रहने और उनके निर्वाचन छेत्र में विकास परियोज गई है और इस बात को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश प्रवक्ता गरीमा दसौनी ने भी कहा कि प्रदेश के स्थि बहुत ही चिंता जनक होती जा रही है सत्य दल के विधायक का मंत्री के घर के बहार घरने पर बैठने को मजबूर होना प्रदेश की किरक्री कर रहा है बहुत ही चिंता जनक स्थिती आज प्रदेश की होती चली जा रही है जिस तरह से एक मंत्री और एक विधायक जो की एक ही दलके हैं दोनों के बीच में नूरा कुष्टी देखने को मिली और जिस तरह से विधायक को मंत्री के घर के बहार धरने पर बैठने को मजबूर होना पड़ा वो अपने आप में उत्राखन की किरकिरी करने वाला है और हम बहुत पहले से इस बात को कह रहे थे कि भाजपा में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है पहले राम सिंग केड़ा और वनमंत्री के बीच की जो बातचीत है वो बहुत आपत्ती जनक थी मंत्री का बड़वोला पन उसमें साफ दिखाई पड़ा समानित उच न्याले के लिए जिस तरह की अबहदर टिपड़ी उन्होंने करी वो अभी शांत भी नहीं हुआ था मामला कि अब ये पुरोला विधायक ने उनके उपर जिस तरह के गंभीर आरोप लगाए है जाती सुचक शब्दों से उनको संबोधित किया है और तो और उनके छेतर में मनमानी मंत्री कर रहे हैं ऐसा भाजपा विधायक का कहना है इन सब के बीच में खामियाजा जो है उतराखन को भुगतना पड़ रहा है और ऐसा प्रतित होता है कि मुख्यमंत्री का अपने मंत्री मंडल के सदस्यों के उपर कोई लगाम कोई काबू नहीं है और इससे पहले हमने देखा कि प्रेमचन अगरवाल ने जिस तरह से सड़त पर गुंदों की तरह पीटा था एक करता को उसमें भी मुख्यमंत्री ने कोई रुची नहीं दिखाई और मुख्यमंत्री ने चुप्पी सादली इस तरह से आखे बंद कर लेने भर से प्रदेश की स्थिती नहीं सुधरने वाली मुक्रमंत्री को व्यक्तिगत रूप से हस्प्रक्षेप करना होगा और जो कुछ भी दूरियां हैं या जिस तरह का भी फासले बनते चले जा रहे हैं विधायकों के और मंत्रियों के वीज में उनको दूर करने के लिए प्रयास रख रहना होगा कोविट-19 की नए वेरियंट जे एन वन के देशबर में बढ़ते मामलों और देहरदून में आ रहे हैं संदिक्तों के मामलों को देखते हुए राजदानी देहरदून का पंडित दीन दयाल उपाद भ्याय जुलास पताल पूरी तयारी में नजर आ रहा है और इस बात को लेकर मामला अस्पताल की C.M.S. डॉक्टर श्रिखा जन पांगी ने भी कहा कि अभी तक ऐसा कोई मामला अस्पताल में नहीं आया है स्वास्विभाग द्वारा अड्वाइसरी भी जाई होने के बाद से अस्पताल प्रशासन अलेट मोड पर नजर आ रहा हूँ साथे उन ये भी कहा कि अस्पताल में कोरोना को लेकर दस बैट का आईसोलेशन वाड तयार किया गया है ताकि किसी मरीज में कोविट की पुष्टी होने पर उसे पौरन भरती किया जा सके और इस भार भी जैसी एड्वाइजरी हुई थी हमारे सारे हमने फिलीशन और पैरामडिक्स और स्टो डिपार्टमेंट मेंट्रेंट सब को आदेश दिये थे कि नियमनुस साथ जो एड्वाइजरी आई है उसके अनुरूप अपना विवस्थाएं को सुनिश्यत करें और हमने फिलाल अपने लिए जो 10-bedded COVID के लिए और वैसे भी चिन्दित कर रखे हैं अगर ऐसा कुछ केस आता है आईसलेशन में और वैसे भी हम तयार हैं क्योंकि पूर्ण में भी हमने इस्तिती को किया है और अब तो हमारे पास और भी साधन उपलद हैं पहले से हमारी सि जिम, प्लांट, सिलेंडर्स, कलसेंट्रेटर्स और समय समय पर हम ट्रेलिंग्स भी इन हाउस करते रहते हैं तो हम इसमें पिलकुल अलर्ट मोल रहे हैं अगामी लोकसबाचुनाव 2024 में विजेपी अपनी पूरी तैयारी में जूती हुई है और इसको लेकर लगातार सम्मेलन और कारिक्रम भी कर रही है वहीं बिजेपी 2024 की लोगसभा चुनावत में इस बार 400 पार कनारा दे रही है इसको लेकर भी कॉंग्रेस बिजेपी पर सवाल खड़ी कर रही है कॉंग्रेस के प्रदेश संगठन उपाध्यक्ष मत्वादत जोशी का भी कहना है कि विजेपी जिस प्रकार से कहती है कि 400 पार सीट लेकर आएंगे इसमें कोई न कोई जोल है साथी मत्वादत जोशी ने कहा कि विजेपी जो घमन कर रही है वो ना करें क्योंकि सभी मिलकर उसको हराने का काम करेंगे करेंगे जोशी बड़क बनाने के दी है वो एक सब्सक्राइब करेंगे इसने बड़े भल्ष बक्ता यह इसने बड़े जो किसी गर्नाकार तो है नहीं लाक्ती जलता पार्टिकेट्स जो इतने बड़े संब से कह देते हैं अब देखेगा इसले तार्विम्हें थीन सब्सक्राइब का इसने कहा था उतने सी काई ने कैसे आई यह इससे तो चुना आयो कि कारवा लाली तो रच्छिन खड़ा होता है कि आप कैसे कह सकते हैं कोई भी व्यक्ति कोई भी राजी की दल इतने बड़े जंब से कैसे कह सकता है इसलिए जो पर सवाल खड़े होते हैं वो इसलिए दिर दून में निर्धारित टिथी के तहट आपको बता दे कि प्योगिक परिक्षा होगी और बोर्ट ने स्कूलों को निरदेश भी जारी किये हैं और प्योगिक परिक्षा निर्धारित समय सालनी के अनुसार होगी और एक बार फिर से परिक्षा शूट जाने के बाद बोर्ड दूसरा मौका नहीं रेगा छेत्री कारेले ने परिक्षा को लेकर स्कूलों और छात्रों को क्या तयारी करनी चाहिए इसकी भी जानकारी दी है स्कूलों के लिए बोर्ड ने भी नर्देश दिये हैं कि सभी स्कूल प्योगिक विशे के पाठकरम तैस समय पर पूरा कर लें लैब और परिक्षा के तयारी भी समय से पहले पूर कर लें और साथ की चात्रों और उनके अभी भापकों को किसी प्रकार की समस्था होने पर छेत्री कार्याले से जानकारी भी ली जा सके ही। और हमारा चुकी 2024 की प्रिक्षाओं में एक लाख बच्चे क्लास 10th में एपेर हो रहें। और हमारे पास जो इस बार सबसे नया सिस्टेम आया हमारे पास अटढ़ोतिक स्विद्ध्याले आँ के complete schools के जो इतने हमारे से affiliated है, उनके बच्चे सब appear हो रहे हैं हमारे यहां से, इस बार फिछले साल 155 इस सोलों के बच्चे appear हो रहे थे और इस बार 86 स्कूल जो total affiliated है, उनके बच्चे appear हो रहे हैं, दूरस्त चेतरों में भी है हमारे यहां परिक्षाओं का शीडिल जारू हो गया, कंदरों का निरधारन हो गया, 460 परिक्षा कंदर बनाए गए हैं 460 परिक्षा कंदरों में जितना हम सुगम से सुगम देवस्ता के तैट बच्चों को नजदीक में एकॉमडेर कर पारे थो उसके समय बनाया सब प्रिंसिपल से नियंत्रक। कि हर शेत्री शाखा को नर्देश है कि जहां भी शाथों कोई पढ़ाई से सम्मधित कोई भी कटनाई हो उस पर काम किया जाए और साथ ही उन्हों ने यह भी कहा कि सीब्यस्ती के दोस्त फॉर्ड लाइफ मोबाईल एप्रिकेशन की 83 विशेशक्यों के अलावा देश भर में सिब्यस्ती से सम्मरत स्कूलों के 24 प्रिंसिपल काउंचलर हैं मारी यहां देखे हर साल काउंचलर्स भी और खुद सीब्यस्ती की तरफ से हर रीजन को भी यह निर्देश है कि जहां पर भी बच्चों से सम्मधिक कोई कटनाई है स्कूल आपको बताएं इवन दो बच्चे भी बताएं उस पर काम करें दोसरी बात सेंट्रलाइज लेविल पर सुबह नौ से साड़े पांच बजे तब करें एक टोल प्री नंबर है उस पर अपनी बात कोई भी बच्चा काउंसलर्स उस पर हैं उनके बात कर सकता है पेरि इस देशों में और एक बहुत अच्छी बात है कि बच्चों के परोसान के लिए सरकार के तरब से खास कर मानने पर दहान मंत्री से वह इतना लगाव से लगते हैं कि बच्चों की च्छोटी-च्छोटी बातों पर बी चिंपावी वेख्त करते हैं और उनको प्रोसाइथ क रानी खेत की चुलिया नौला नगरपाली का एक बार फिर से विवादों के घेरे में हैं और इस बार नगर में लगाई गई स्ट्रीट लाइट को लेकर नगरपाली का चर्चाओं में हैं और एलीडी लाइट और अन्समागरी को लेकर जुला अधिकारी अल्मोडा दुआरा स्यूक्त मजिस्ट्रेट रानी खेत को जाच के आदेश पी दिये गया हैं मेरे द्वारा स्यूक्त में स्ट्रीट लगाई गई है चालिए इनको अच्छेथिक दरों में खैदा गया है यह लेकि पूर्व में दुबारा इसको उसी फर्म को देना और चति पूर नहीं था जिसमें द्वारा भी लेटर दिया गया था तो मेरी जब यहां बात नहीं सुनी गई तो मैंने स्यम पोटल में इसके सिकायट डाली जिसमें साथ जांच चल रही है अभी मुझे ज्यातवा मेरे को यह बताए गया थी कि आप अवलोकन करने किसी भी कार्य दिवस में यहां पहुचा है कि चौर सो पार इसी बार मोधी सरकार का नारा तै किया है विपक्ष को मनोवज्यानिक लडाई में भी पीछे छोड़ने के लिए पार्टी के चुनाव की अधिस उचनाजारी होने से पहले कम से कम एक सो सीटों पर उम्मीदवार घुशित करने की रणीती बनाई कि सीटों पर प्रत्यार्शी घुशित कर दिये जाएंगे और पार्टी के हालिया विधान सभा चुनावों में ये प्रियोग भी किया था विजपी के प्रदेश प्रवक्ता नविंठाकुर ने कहा कि चुनाव तयारी में विपक्ष पर भारी पढ़ने का तंदेश देने के बिजेपी ने लोग सभा की चारतों से अधिक सीटों से जुड़ी विधान सभा में सयोजक और सह सयोजक न्यूक्त कर दिये हैं 22 जन्वरी से पहले 6 सीटों पर भी तराती कर दी जाएगी देखे हम 169 सीटों पर बहुत बीजी के साथ हमने फ्रोकस किया है और आगे भी कर रहे हैं जो हमने अब तक नहीं जीती और 302 तो हमने पिछली वार जीती थी तो 160 वो और 300 जी तो निश्ची तोर पर अपकी वार हम 400 पार करेंगे और जिस प्रकार जन्ता का उत्साह जो जो हमने कमिट्मेंट के थे उन कमिट्मेंट से बढ़कर हमने काम किये हैं 370 राम मंदिर जैसे मुद्दे तो पीछे चुड़ गए हैं उनको तो हमने कमिट्ट कर दिया लेकिन जो हमने वादे नहीं की थे उनको भी हमने पुरा किया है हमने नहीं कहाता gesprochen सड़के रोजाना बनाएंगे हमने नहीं कहाता कि हम जो है डिट्सविए इर्पोट गुना देंगे आज हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो इन सारी चीज़ों को जो हमने नहीं कहा था उसको भी हमने कहरे के दिखाया है तो देहरादून से अमोमन तोर पर पुरुशो द्वारा वहां चुलाना देखा जाता है लेकिन अब धीरे-दीरे महिलाएं इस दोर को बदलती हुई निज़र आ रही है आपको बदादे कि रॉलधानी देहरादून के आर्टियो कारेले में बीटे दो हजार तेईस में आपको बदादे कि पहले के मुकाबले काफिछ जादा महिलाओं दोरा ड्राइविंग लाइसंस बर्माने के आविद्धन किये रहे हैं और इस बात को लेकर देहरादून के आर्टियो सेलेश की वाही ने कहा कि साल दो हजार तेईस में आठ हजार पांच को ड्राइविंग लाइसंस बने हैं जिनमें से दो हजार से अधिक लाइसंस महिलाओं के हैं साथी उन्होंने ये भी कहा कि परिजयन में भाग द्वारा महिलाओं को वहां चलाने को लेकर निश्रल का ट्रेनिंग भी दी जा रही है और हमारा ये प्रयास है कि आगे चलकर महिलाएं टैक्सी भी चलाएं लोगन ज्यादा देखा जा रहा है ड्राइविंग सीखने को लेकर वो अपनी तरफ से हम ड्राइविंग लैसे बनाने के लिए ज्यादा अप्रोच कर वही है क्या कहना चाहिए इस मामले में जागता काफी बढ़ रही है पहले जब हम लोग देखते थे तो काफी कम महिलाएं मिलती थे सड़कों पे गाड़ी चलाते लिए लेकर अब महिलाएं काफी आगे निकल कर आ रही है यह बहुत पॉजिटिव डेवलेप्मेंट हो रहा है और देहरादू में तो महिलाओं में ड्राइविंग सीखने की प और भी आ गया है परिवर्य व्युवाग हमेशा तक पर हमको सेवा देने के लिए और परिवर्य व्युवाग ने टेनिंग का प्रोग्राम भी शुरू कर रखा है अभी हम लोग एक बैच को आईटियार धाज़रा में टेनिंग दे रहे हैं एक महिने का फ्रिया कॉस्ट की ट्रेनिंग है वो उसमें हम लोग कोशिस कर रहे हैं कि महलाओं को ट्रेन किया जाए और वो आगे टैक्सी चलाएं आप निर्भर रिवर्य ने तो यह अब हमारा प्रयास जाएगा और इसमें हम लोग काफी सफल होगे खबर जन्मत उधम सिंगर के जस्पूर से है जहां पर सावित्ति वाई पूले के जन्मदिन के अपसर पर प्रगतिशील महिला एक्ता केंद्र और प्रगतिशील भोजन माता संगठन की कारिकरताओं ने एक जुलूस निकाला और उपजिला अधिकारी जस्पूर को अपनी समस्याओं से सम्मंदित ग्यापन भी सौपा अपने और शाषन के इस्तर से समस्याओं के निराकरण की बाद भी कही गए में प्रगतिश्वील महिला एकता केंद्र की कारिकता श्राहिस्ता ने बताया कि भोजन माता लंबे समय से संगर्ष कर रहे हैं और पूर्व सिक्षा मंत्री द्वारा कहा गया था कि भोजन माता का मांदे 5000 किया जाएगा लेकिन अभी तक घोषना अधर से में लटकी हुई है और कोट स्कूलों में भोजनाता अभी भी चूले पर खाना बनाने को मजबूर है और खाने के साथ साथ उनसे ट्वालेट और साथी फील्ड भी जो है वो साफ कराया जाता है करने के लिए प्रियास करेंगे नहीं को सब्सक्राइब कर रहा है और जो है वो आज अपनी माहों को लेकर यहां पर आया हुआ हुआ है फूर शिक्सामंत्री ने बात करी तिक हम तत्काल जो है 5000 रुपे लागू करेंगे वह मांग भी जो है जो गोस्रा की थी वह भी तक आ बोजन माताओं जो है चूले बनाने को मदबूर है और उनके अलावा जो जो बोजन वनाने को लगाइग चाहाई जाए और जो तकाल नागाउ किया जाए और दूसरी है कि हमारा नियुन तम बेतन जो है 15,000 लागू किया जाए और भोजन माताओं को इस समय हम जो है जम कोट आये हैं जम साफ को गया गया पक देंगे भोजन माताओं के साथ और आज कि हम यही कारवाई करेंगे तो इसमें एक्षन लेगी अगर इस ते एक चीज़े नहीं होती है तो बाकि हमारे जो है जगजगए प्रदसन हो और यह अगर ऐसा होगा तो फिर आगे और दूसरी कारवाई करेंगे कहा कि उधम सिंग नगर हरिद्वार में पांस दिन कोहरे का यलो एलेट भी ज़ारी किया गया जबकि देरादून चंपावत नैनिताल और पौडी में सुबा शाम कोहरा चाह सकता है अगले पांस दिनों में उत्राखंड में मौसम सुष कहेगा कोहरे की बात करें तो उत्राखंड के मैदानी शेत्रों में जैसे कोहरा मिल रहा है तो अगले आने वाले तीन दिनों में उत्राखंड में जो मैदानी शेत्र हैं महाँ पर उत्रे से लेकर मध्यम कोहरा चाहे रहनी की संभावना है जबकि उत्राखंड के हरिद्वार और उद्दम सिंग नगर जनपर है पर कुछ थानों पर घना कोरा भी मिल सकता है तापमान की बात करें तो अभी वरतवान में जो अधिक्तम और नियुनितम तापमान है वो सामानी के आसपास चल रहे हैं जिनमें आगे आने वाले तीन-चार दिनों में ज़्यादा बदलाव की संभावना नहीं है और जो तापमान है अधिक्तम और नियुनितम तापमान वो सामानी के आसपास ही बने रहे हैंगे दन्यवागत जिनपत उदम सिंग नगर के खटीवा में कुमाउ सांस्कृतिक उत्थान मंच के तत्वधान में तराई बीज विकास निगम के परिसन में उत्राईडी कौतिक का आयूजन 12 जनवरी से 17 जनवरी तक किया जाएगा और साती सनातन परंपरा एवं लोग संस्कति को जिवानत रखने के लिए उत्राखन के पराणिक संस्कति, सब्भेता, लोककला, आपसी प्रेम सोहार्थ का प्रदर्शन उत्राणी कौतिक में किया जाता है और 12 जनवरी को खटीमा कौतिक इस्थर से संस्कतिक जाकियों से सजी रंग यात्रा का आयूजन होगा 14 जन्वरी को मकर संक्रांती के पावन अपसर पर विशाल किछडी भंडारे का आयोजन कौतिक परिसर में होगा वह कुमावयू संस्क्रतिक उत्थान मंच खटीमा के अध्यक्ष कैप्टन ठाकूर सिंग खातीने छेत्र के जनता को परिवार सहित उत्राणी कोतिक में प्रतिभाग करने की अपील भी की है अर्मंच के कोशा अध्यक्ष बियस महता ने बताया कि विगत 24 सालों से लगातार तरई दीज विकाज निगम के परिसर में उत्राणी कोतिक में भव मेले का आयोजन किया जाता है अध्यक्ष बिकत 24 सालों से इत्राई वी जीगम के इसे पाउन प्रांगण में लोग संस्कृत से समझत मेला आजित कर रहा है यह हमारा पाउन सोबाग यह है प्रम सोबाग के है कि हम उत्रागन की लोग संस्केटिकों विगत 19 वर्चों से हम इस मेले का इविजन कर रहे हैं हमारा मेला आज दो जन्वरी से रंगोली एपन सबुनाखर नीवू सानोर के सज्या आगी कारिकरूम से प्रार्म होता है है उन्य प्रम्पराओं को सजीवी रूप देने का काम शластा करती है इसके हमारी संस्कृतिकर २ा श्रमुर्धन होता है और आने वाले फीडीको एक संधेश जाता है कि किस परकार से हमारे भीदवाज हैं प्रम परकार से हम इत्री जिवाज़ें इन्य ब्राओं को खंपन करते हैं इसका एक उंदर सा मेसेज इस मेलिक के माधियम से हम देते हैं 12 जन्वरी से लेकर 7 जन्वरी तक इस तरह बीजी गम में कुमाश शासिकुनू अमावश शार मांचे यहाँ ही मेला एवजित कर रहा है जिसमें बहुत सारे देश विजेश के बहुत सारे प्रदेशों के योद्यापारी हैं यहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लाद सुमूर्टे में इतना ही नमस्कार